Hello guys, welcome back to my channel Finance Market. Guys, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे uttamvaluesteelsltd को लेकर के। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि अब ट्रेडिंग इसके अंदर बंद हो गई है। कल मंडे वाले दिन भी ट्रेडिंग नहीं हुई और आज ट्यूसडे को भी नहीं हो रही है। देखिए, यहाँ पे पहले तो क्वेश्चन आता है कि ट्रेडिंग क्यों बंद हो गई, तो देखिए इसका सीधा सा जवाब है कि ट्रेडिंग इसलिए बंद हुई है क्योंकि national company law tribunal NCLT का जो मुंबई बेंच ऑफिस है, इनका ऑर्डर था इनसॉल्वेंट IBC 2016 के अंतर्गत इन्होंने ये ऑर्डर पास किया है, जिसकी वजह से अभी इसको कंपनी को स्टॉक एक्सचेंज से डिलिस्ट कर दिया गया है। इस बीच में बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि उनके Demat अकाउंट से उनकी होल्डिंग गायब हो गई है, Right. तो देखिए, यहाँ पे मैंने बहुत इसके ऊपर रिसर्च करी, बहुत पूछताछ किया, बहुत लोगों से पता किया, तो मुझे कुछ चीज़ें पता चली हैं, वो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि आपके Demat अकाउंट में जो होल्डिंग नहीं शो हो रही है, मान लीजिए आपके Demat अकाउंट में उत्तम वैल्यू के 5000 शेयर्स थे, वो नहीं शो हो रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आपके 5000 शेयर्स उड़ गए। समझिएगा बात को, ऐसा नहीं है। आप 5000 शेयर्स के ओनर हो, आपकी होल्डिंग है, वो ज़ीरो नहीं हो सकती है। हो सकता है कुछ टेम्पोररी वो गायब हो गया हो, लेकिन Promoters 5000 शेयर्स को ऐसे ही जाने नहीं दे सकते। ये उनका अधिकार नहीं है, ये उनका कर्तव्य नहीं है, ये काम वो नहीं कर सकते। 5000 अगर आपकी होल्डिंग है 5000 क्वांटिटीज़ की, ये आपका Right है, आपका अधिकार है, आपकी ओनरशिप है। कुछ फ्रैक्शन में आपकी ओनरशिप है, लेकिन है, आपकी ओनरशिप को वो ज़ीरो नहीं कर सकता। ये रूल ही नहीं है, ये तरीका ही नहीं है। कोई भी कंपनी अगर स्टॉक एक्सचेंज से डिलिस्ट हो रही है तो वो अपने स्टेक होल्डर्स को या तो उनके शेयर्स को बाय बैक करती है। बाय बैक कैसे करती है? जैसे मान लीजिए कोई कंपनी डिलिस्ट हो रही है, उस केस में क्या करती है कि वो एक बिडिंग प्रोसेस होता है कि अपने जो स्टेक होल्डर्स हैं उनके शेयर्स को वो बाई करना होता है उस कंपनी को। किस प्राइस पे? एक बिडिंग प्राइस तय होती है। वो बिडिंग प्राइस जो तय होती है वो आपकी जो परचेसिंग प्राइस है उससे ज़्यादा भी हो सकती है और कम भी हो सकती है। अगर कम होगी तो आपको लॉस होगा, ज़्यादा होगी तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा।
लेकिन बाईबैक प्रोसेस में क्या होता है कि आपसे कंपनी खुद ही अपने Promoters अपने स्टेक्स को ले लेते हैं अपने स्टेक होल्डर से, ठीक है। उसमें आपका लॉस या प्रॉफिट जो भी होगा हो जाएगा। इस केस में आपको ज़ीरो नहीं मिला, आपका कुछ मिला, ज़ीरो नहीं हुआ आपका। दूसरा तरीका है, अगर कंपनी बहुत हाई डेट से गुजर रही है, उस केस में क्या होता है, उस केस में कंपनी के पास जो भी एसेट्स हैं, एसेट वैल्यू में से लाइबिलिटीज़ को हटा दिया जाए तो जो कुछ भी बचता है उसको स्टेक होल्डर्स में डिवाइड कर दिया जाता है, ठीक है। अब लोग क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि क्या कोई कंपनी अगर डिलिस्ट होती है तो उस केस में क्या उनकी इन्वेस्टेड value 0 हो जाएगी? तो देखिए, इसका आंसर है नहीं, जी नहीं, ऐसा नहीं होता। अगर किसी कंपनी की जो भी फेस वैल्यू है उस फेस वैल्यू के बिहाफ पे आपको कुछ न कुछ अमाउंट मिलेगा, बहुत कम मिलेगा लेकिन मिलेगा। फॉर एग्जांपल, जैसे मान लीजिए आज की डेट में रिलायंस 2000 प्लस में ट्रेड हो रही है, Right, लेकिन फेस वैल्यू अगर आप देखोगे उसकी तो 1 रुपीज़ या 2 रुपीज़ होगी या हार्डली 10 रुपीज़ हो सकती है। तो कल को अगर वो डिलिस्ट होती है उस केस में मान लीजिए किसी के नंबर ऑफ़ क्वांटिटीज़ बहुत ज़्यादा पड़ी हैं रिलायंस के, तो इन that case उसको उसकी फेस वैल्यू के बिहाफ पे मिलेगा, ज़ीरो नहीं होगा। या फिर कंपनी खुद बाईबैक करे बिडिंग प्रोसेस के जरिए, जैसा कि अभी वेदांता के साथ हुआ था। आपको पता होगा मैंने कुछ दिन पहले वीडियोस के थ्रू अपडेट किया था कि वेदांता डिलिस्ट हो रही है, उस केस में बिडिंग प्रोसेस चल रहा था। तो जो बिडिंग प्रोसेस चल रहा था उस लोगों में LIC ने 300 प्लस में बिडिंग लगाई थी, जबकि कंपनी का कहना था कि वो मतलब 80s में वो बिडिंग चाह रही थी। कंपनी तो चाहे कि कम से कम प्राइस में वो बेच दे, कम से कम प्राइस में लोगों से, अपने स्टेक होल्डर से अपने स्टेक्स को ख़रीद ले, लेकिन ऐसा एक्चुअली में होता नहीं है। जिधर वोटिंग ज़्यादा होती है कंपनी को उसी के अकॉर्डिंग चलना पड़ता है। तो ये प्रोसेस, लेकिन वहाँ पे क्या हुआ, वहाँ पे ऐसा हुआ नहीं, वहाँ पे डिलिस्टिंग नहीं हुई पाई, फेल हो गई थी। यहाँ पे डिलिस्ट हो गई है, आज ट्रेडिंग नहीं हुई, कल भी नहीं हुई थी। तो आप यहाँ से ये समझिए कि डिलिस्ट हो गई, हो जाने दीजिए। आप अपने ब्रोकर से बात करिए, आपके Demat अकाउंट में अगर इसके स्टेक्स नहीं शो हो रहे हैं तो कोई नोटिस भी आपको दिख रही होगी, कोई ना कोई नोटिफिकेशन ज़रूर आई होंगी। अगर नहीं आई है तो आप अपने ब्रोकर से स्ट्रिक्टली बात करिए। और इसके अलावा आप कंपनी को मेल करिए, कंपनी की जो इन्फॉर्मेशन होती है यहाँ पे, आप Moneycontrol भी यूज़ करते हैं तो इंफॉर्मेशन एंड मैनेजमेंट आप यहाँ पे mail आईडी देख सकते हैं। कुछ फ़ोन नंबर्स हैं, फ़ोन नंबर्स पे भी आप बात करके देखें। इसके अलावा आप यहाँ पे mail आईडी होती है, mail आईडी पे आप मेल करें। इस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अपने ब्रोकर से बात करें। ज़ीरोधा के अगर आप क्लाइंट हैं तो ज़ीरोधा वालों से बात करिए, आप स्टॉक के हैं तो आप स्टॉक से बात करिए। तो आप प्रमोटर से बात करिए और उनको अपने प्रॉब्लम्स को ब्रोकर से बात करिए और उनके प्रॉब्लम, अपनी प्रॉब्लम को शेयर करिए, बताइए उनसे, तो कोई ना कोई एग्ज़िट विंडो ज़रूर निकलती है। ऐसा नहीं है कि आपको बिल्कुल छोड़ दिया जाएगा, ऐसा नहीं है, लावारिश थोड़े है, आप ओनरशिप है आपके पास, आप केस कर सकते हो, आप कई लोग मिल करके कंपनी के ख़िलाफ़। तो इस बात को लेके तो डरो नहीं, और जो होना था हो गया। आप पॉजिटिव रहो, आगे देखो, होपफुल रहो। अभी भी कोई ज़रूरी नहीं है कि डीलिस्ट हो गई है, ऐसे तो आलोक इंडस्ट्री भी डीलिस्ट हो गई थी, लेकिन उसको रिलिस्ट किया गया कि नहीं किया गया। तो इस तरीके से एक पॉजिटिविटी रखो दिमाग में, और कोई नेगेटिव रखने से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला यहाँ पे, ठीक है। जो होना था हो गया, बाकी आप ये सोचना नहीं कि ज़ीरो हो जाएगी आपकी value, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये तरीका नहीं होता है, रूल नहीं होता है। एनी how management को, Promoters को आपके स्टेक्स को ख़रीदना पड़ेगा, वो भाग नहीं सकता, ऐसा रूल नहीं होता है। मैंने बहुत रिसर्च करी इसके ऊपर तो ये बातें पता चली। हाँ, तो आप लोगों में से बहुत लोगों के इस तरीके के कमेंट आ रहे थे, बहुत दुख हो रहा था सुन करके। और कुछ लोगों ने तो ऐसे ऐसे कमेंट किए थे जो मतलब रीड करके मैं बहुत फ्रस्ट्रेटेड हो गया था थोड़ी देर के लिए। कुछ लोगों ने कहा था कि वो कमिट सुसाइड कर लेंगे और कोई रास्ता नहीं है। मैंने मतलब ऐसे लोगों को मैं क्या बताऊं, आप यार ज़िंदगी लाइफ आपकी और पड़ी है, आप अर्न कर सकते हो मनी को यार, कोई ज़रूरी थोड़ी है कि आप मतलब थोड़े से लॉस हो गए, चलो ठीक है यार लॉस हो गए, but your life is more valuable, आप you can earn more than whatever you have lost in this, ठीक है। तो आप लोग पॉजिटिव रहिए और अपने ब्रोकर्स को कॉल करिए, उनको बताइए अपनी प्रॉब्लम्स क्या है, क्यों ये हो रहा है। तो हालांकि आपको बताना चाहूँगा, विंडो के एग्ज़िट विंडो एक निकाल ली जाती है विद इन मंथ, ठीक है, एक महीने के अंदर या 10 दिन 15 दिन आप चेक करते रहिए, ये एक एग्ज़िट विंडो करके निकलती है, उसमें जो रिमेनिंग स्टेक होल्डर्स होते हैं उनके स्टेक्स को ख़रीदती है प्रमोटर, प्रमोटर उसको ख़रीदता है, ठीक है। So this is all about this video. अगर मुझे कुछ और इसके ऊपर पता चलेगी तो मैं आपको अपडेट करूँगा। Anyhow, so stay tuned to my channel Finance Market, and if anybody is interested in opening Demat account or trading account, follow the link given in description box of this video. Alright guys, stay tuned, stay positive and God bless.